Rajeev Ranjan भी हैं जो इस वक्त एयरपोर्ट पर हैं और जो खबर वहां से उन्होंने दी है कि DK Shivakumar दिल्ली लैंड कर चुके हैं। राजीव, बताइए।
देखिए, आपको बता दें कि दिल्ली एयरपोर्ट पर हैं और जो है DK Shivakumar संभवतः बाहर आ चुके हैं और जिस तरह से अपनी दावेदारी जो है कर्नाटक के मुख्यमंत्री के पद के लिए कर रहे हैं। और यहाँ देखिए मीडिया से बात करने की कोशिश करते हैं, इतना आपाधापी और इत, इतने लोगों की भीड़ है, आप देख सकते हैं। और जिस तरह से यहाँ पर हमें बताया गया है कि DK Shivakumar यहाँ से एयरपोर्ट से निकलते हुए सीधे जो है Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है Mallikarjun Kharge के के घर पर जो मीटिंग हो रही है उसमें जाएंगे। और देखिए अभी किसी भी सवाल का भी जवाब नहीं दे रहे हैं और संभवतः वो इसलिए जवाब नहीं दे रहे हैं कि खड़गे के आवास पर जो मीटिंग हो रही है उसमें इस बात का फैसला संभवतः हो जाएगा कि आखिर जो कर्नाटक का नया मुख्यमंत्री कौन होगा। जो वहां बैठक हो रही है उसमें जानकारी मिल पा रही है, उसमें राहुल गांधी के अलावे जो सुशील कुमार शिंदे वो भी है। देखिए बात करने की कोशिश करते हैं, भीड़ आप देखिए, एक भी एक एक भी सवाल का मीडिया का जवाब नहीं दे रहे। देखिए क्या कर्नाटक को नया कर्नाटक को आज नया सीएम का फैसला हो जाएगा। सर कौन हो कौन हो सर कौन होगा? देखिए लगातार देखिए लगातार मीडिया की तरफ से सवाल पूछा जा रहा है लेकिन एक भी सवाल का जवाब नहीं दे रहे। उनसे ये भी पूछा जा रहा है कि कर्नाटक का चीफ मिनिस्टर कौन होगा, कोई सवाल नहीं दे रहे हैं। पावर शेयरिंग पर क्या बातचीत हुई, कोई फैसला। लगातार मीडिया के लोग सवाल पूछ रहे हैं, बस वो हाथ जोड़ रहे हैं और सामने आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए देखिए कोई कोई एक भी सवाल का जवाब नहीं दे रहे। मीडिया लगातार उनसे सवाल पूछ रहा है। सर क्या चीफ मिनिस्टर को लेकर कुछ फैसला हुआ है? सर क्या कुछ फैसला हुआ है सर अब तक? आज फैसला हो जाएगा सर? अभी आप खड़गे के देखिए वो एक भी सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं और यहाँ सारे मीडिया मीडिया पर्सन जो हैं वो जा रहे हैं, सवाल पूछने की कोशिश कर रहे हैं लगातार, लेकिन एक भी सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं। संभवतः वो पत्ते नहीं खोलना चाहते हैं और वो अपनी दावेदारी को लेकर अस्वस्थ हैं और यही वजह है को इंतजार कर रहे हैं कि जब तक जो है एक अहम बैठक नहीं हो जाती है। खड़गे के रेजिडेंस पर जो बैठक हो रही है, सुशील कुमार शिंदे जो पर्यवेक्षक हैं, राहुल गांधी भी उस मीटिंग पहुंचे हैं और संभवतः जो Siddaramaiah भी पहुंचेंगे और उसके बाद इन दोनों के बीच में यानी Siddaramaiah और DK Shivakumar के साथ जो Congress अध्यक्ष की बैठक होगी, राहुल गांधी भी उस मीटिंग में होंगे और उसके बाद इस बात फैसला लिया जाएगा कि आखिर कर्नाटक का जो चीफ मिनिस्टर होगा वो कौन होगा, अगला सीएम कौन होगा। दोनों पक्षों ने अपनी दावेदारी नहीं छोड़ी है। डीके Shivakumar की दावेदारी जो उनके जो समर्थक यहाँ पर आए हुए हैं, उनका ये कहना है कि उन्होंने जिस तरह से Congress की सेवा की है, मुसीबत में Congress का साथ दिया है और उनकी अगुवाई में ही Congress को जो है कर्नाटक में एक बम्पर जीत मिली है और इस वजह से जो है उनका दावा काफ़ी मजबूत होता है। वहीं Siddaramaiah के बारे में ये कहा जा रहा है कि वो मुसीबत में Congress के साथ उतना नहीं खड़े हुए हैं जिस तरह से DK Shivakumar खड़े हुए हैं और उनके पास Congress को जो जो पद दिया जाना चाहिए, कभी वो वो चीफ मिनिस्टर रहे हैं, कभी नेता प्रतिपक्ष रहे हैं, यानी हर वक्त जो है जो उनको एक पद दिया जाता रहा जब से Congress में आया है और उनकी अगुवाई में Congress को ऐसा मैसिव विक्ट्री जिसको कह सकते हैं वो नहीं मिला है। DK Shivakumar की अगुवाई में इतना मैसिव विक्ट्री मिला है, जीत मिली है, तो जाहिर सी बात है कि श्रेय उन्हीं को जाता है। और उनका ये भी कहना है कि उनके जो समर्थक यहाँ देख सकते हैं कि बड़ी तादाद में आए हुए हैं, मीडिया वाले लाख कई बार सवाल पूछ रहे हैं उनसे, बट एक भी सवाल का जवाब डीके नहीं दे रहे हैं। संभवतः वो इस बात की इंतजार कर रहे हैं कि जब तक जो है जो अहम बैठक होने वाली है जो Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष है Mallikarjun Kharge के घर पर, उस बैठक से पहले हम अपने पत्ते जो है कम से कम दिल्ली में नहीं खोले। हालांकि वो पहले बता चुके हैं, जब ये खबर आई थी कि Siddaramaiah जब ये बात कह रहे थे कि उनके पास जो है Congress विधायकों का बहुमत है, जब DK Shivakumar से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हम हमारे पास तो पूरी पार्टी है और जो एक सौ पैंतीस जो चुन के आए हैं विधायक जो चुन के आए हैं वो मेरे नेतृत्व में चुन के आए हुए हैं, तो जो जिम्मेदारी जो सौंपी गई थी हमने उसे निभाया है। यानी जो लॉयल्टी फैक्टर की जो बात जो है कह रहे हैं, ये बार बार डीके बता रहे हैं। और वो बता यह भी बताने से नहीं चूकते हैं कि जब उनको जेल में रखा गया था राजनीतिक विद्वेष की वजह से, तो सोनिया गांधी भी उनसे मिलने के लिए आए हुए थे और दुहाई देते हैं कि Congress के लॉयल मेंबर हैं, वफादार है और जो भी जिम्मेदारी पार्टी की तरफ से दी जाएगी उसको पूरा करने की कोशिश करेंगे। तो ये दोनों तरह के अलग अलग अपने दावे हैं। अब देखना ये होगा कि आखिर जो है जो Congress आला कमान जो है आखिर क्या फैसला करता है। और यहाँ पर देखिए कि DK Shivakumar एक भी सवाल का कोई जवाब नहीं दे रहे हैं, कोशिश करते हैं कि फिर से कोशिश डीके डीके अभी कोई सवाल नहीं दे रहे हैं। सारे मीडिया वाले सवाल इसी बात को कर रहे हैं कि क्या माने कि कर्नाटक को जो है नया सीएम कब मिलेगा, आप बनेंगे या Siddaramaiah बनेंगे, लेकिन किसी भी सवाल का कोई जवाब नहीं देते हुए अपनी गाड़ी से जो जानकारी मिल पा रही है यहाँ से जो है एयरपोर्ट से जो है DK Shivakumar जो है जो Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है Mallikarjun Kharge के घर राजाजी मार्ग की ओर चले गए हैं।